ओके दियार स्टूरूंस थर्ड वीडियो और डिफ्रेंसियेशन इसके अंदर ट्रिप्नोमेट्रिक फॉंक्षिंस का डिफ्रेंसियेशन हम लोग सिखने जा रहे हैं तो यह कुछ फॉंगले सामने लिखे हुए है इसको दियान से देख वीजिए सो अगर फॉंक्षन है यही इकोर सिखन अन साइमेट्रिक श कडिफिन से कदो फॉंक्षन हम अन वाइब तो सिखन x-quot x, इसे तरह से y is equal to sec x है तो इसका derivative जाने दिवाइपन x will be sec x tan x and अगर y is equal to cot of x है तो इसका derivative is minus cosecant square x तो यह रिलीटिवरी याद करने असाम हो जादे हैं, इसको थोड़ा से एक चीहीं का बहुत हैं कि जो भी trigonometric function c से शुरू हो रहा है उसी का derivative with a negative sign आ रहा है और जो C से नहीं शुरू हो रहा है उसका derivative माइनस साइन के साथ नहीं आ रहा है तो यह थोड़ा सा ध्यान में मरलब एजी रहेगा यादिकना Otherwise, कोई otherwise, ऐसा कोई C के कान में यह नहीं कि तुमुरा ऐसा कुछ नहीं है Please remember, तो जो भी trigonometric function में C आता है उसका derivative माइनस साइन के साथ होता है तो यह यादखना इसे थोड़ा easy रहेगा आपको यादखना ताकि यह पता है जो भी C से नहीं है उसके derivative सा positive है अच्छा ही कोची यह differentiation के लिए तो important है ही लेकिन जब आपने इसका integration integration जब हम लोग करेंगे तो integration में भी हमें यह अगर अच्छे से आता होगा तब ही हम integration अच्छे से कर पाएंगे so very very important के इनको अच्छे से अपने क्रिप में रखना है और याद रखना है तो यह बहुत अच्छे से इसको याद कर भीजिए और इसके बाद अपना लोग कुछ प्रैक्टिस करते हैं इसके उपर so let's start so अगर आपको function आजाए y is equal to x की पार 7 plus 1 upon x की पार 5 plus 3 sin x plus log of x इसको differentiate करने को कहा रहा है तो सबसे पहला काम तो जैसे आपने देखा x की पार 5 यहाँ पे denominator में आप लिख रहे हैं तो सबसे पहला काम एक इस step में differentiation स्टार्ट इमद परिए क्या करेंगे दुबारा से इसको लिखिए x की पार 7 ऐसे का ऐसे प्लस यह मुझाइटा x की पार minus 5 plus 3 sin x बदकी सब ठीक है ऐसे का ऐसे आपने यह लिख दिया प्लस यहाँ पे माइनस 5 सामने x की पार minus 5 minus 1 क्याँ मित पार 1 आपकी स्टार्ट पीओ टिया ता सी पार 6 minus 5 upon x raised to the power 6 plus 3 cos of x plus 1 upon x is that okay चलिए एक और एक्रेंपल देखते हैं y is equal to T की पार 5 plus 4 upon T की पार 7 minus 3 cos t plus long e t जैसे आपने लिखा कि डॉमिनेटर में T लिखा हुआ है तो अग्ला स्टेप तो बाना से y के तर्फ में ही लिख लिया यहांने इसे हैं और की जिए तो विख राइट तो पार 5 से का ऐसे 4 त राइट टू पार ऊपर जाके –7-3 cos of T and plus log of T basic now next step differentiate निए वाई पान दी यह आजाएगा 5 त री पार 4 4 प्लस, 4 ऐसे का ऐसे constant है, minus 7 T raise to the power minus 7 minus 1, minus 8, यहाँ minus 3 as a constant, ऐसे का ऐसे, cos का derivative is minus sin T and log T का derivative will be 1 upon T, तो यह बंजाएगा हमारा 5 T की पार 4 minus 28 T raise to the power minus 8, प्लस हो जाएगा 3 sin T and plus 1 upon T, so if we want we can also write it as 5 T raise to the power 4 minus 28 upon T की पार 8, प्लस 3 sin T plus 1 upon T, तो इस तर हैसे, यहाँ, एक को एसे ले लेते हैं, so let us say, y is equal to 3 X raise to the power 7 plus 7 10 X, यह करा जाएगा है, इसको differentiate करना है, तो dy upon dx क्या जाएगा 3, ऐसे जाएगा, इसको differentiate करेंगे, 7 सामने X raise to the power 6, यहाँ पर 7 सामने, derivative of 10 X is what, secant square X, so यह बंजाएगा 21 X T power 6 plus 7 secant square X, is that okay, इसी तरह से एक और एक्जेम्पल लेते हैं, y is equal to X raise to the power 4 plus 1 upon X raise to the power 7 plus, plus, cosecant X का एक्जेम्पल ले लेते हैं, cosecant X, cosecant X, so इसको के differentiate करना, तो पहले दुबारा से इसको लिखिए, यहाँ जाएगा X T power 4 plus X raise to the power minus 7 plus, cosecant X, इस फोर में लिख लिया, अग्ला स्टैम्पल दिवाई, अब दिफिरेंटिये करने जाएं, so we get 4 X raise to the power 3 plus minus 7 in the bracket and we write today minus 7, then X raise to the power minus 7 minus 1 that will be minus 8 or cosecant X का derivative is minus cosecant X, quarter of X, so what you will get here, 4 X cube minus 7 upon X raise to the power 8 minus cosecant X, quarter of X, got it, तो इस तरह से बाती के पिए trigonometric functions आएं, उनके अग्लेवेटियों हमें अच्छे से पता हैं, तो बड़े ही आराम से हम लोग differentiation कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया, differentiation में expert होना बहुत जरूरी है, wherever it is required उसके लिए भी, और बात में जब हमने integration करनी है, उसमें भी हमें अच्छे से differentiation आता होगा, तब ही हम integration में perfect हो पाएंगे, तो यहीं कर्म करते हैं, और कुछ और differentiation के formulae, next video में लेके, next video में मैं आपसे मिलता हूँ, thank you and bye-bye.